नव वर्ष के अपसर पर अक्सर बाहरी राज्यों से प्रेटन बड़ी संख्या में बरफ का अनंद उठाने के लिए हिमाशल करू करते हैं लेकिन साथ ही वो शायद ये भूल जाते हैं कि कानून व्यवस्ता बनाये रखना भी अती अवश्यक है प्रेटक सड़क किनारे बेतर्तीव ढंग से अपने बाहरी राज्यों से आने वाले प्रेटकों की सुरक्षा के साथ ही हुर्दंगियों से निबटने के लिए पुकता वंदोबस्त किये हैं नवश के अब सर्फ सोलन पुलिस सड़क किनारे किसी भी तरह की शराप पीकर हुर्दंग करने वालों के से निपटने के लिए खास तौर पर पुलिस वलतेनाद किया गया है इस कड़ी में पुलिस द्वारा 31 दिसंबर तक विशेश अभ्यान चलाया जा रहा है जिसमें बाहरी राजों से आने वाले बाहनों की जांच करने के साथ ही ओबर स्पीड ओबर लोडिंग ववाहन चालकों की एलकोहलिक चांस भी करवाई जा रही है पुलिस का माना है कि निया साल मनाने की आड़ में कुछ अपराधी किसम की लोग अपने साथ हथ्यार लेकर चलते हैं और मौका देखते ही अपराध को अंजाम दे देते हैं पुलिस अधिक्षक मोही चावला ने सभी को नववर्ष की बधाई देते हुए कहा कि पुलिस ने नववर्ष की सुरक्षा को लेकर बनाए गेर अड़नेतियों पर कारे करना शुरू कर दिया है जिसके तैद बाहरी राज्यों से आने वाले बाहनों की तलाशे लिजा रह ही है उन्होंने कहा कि किसी भी परकार के हुड़न्गियों वे शराप पी करवाहन चलाने वालों को वक्षा नहीं जाएगा सबसे पहले तो आने वाले नववर्ष की सबको शुकाम नाए सोलन पुलिस अपने सेटिजन्स और जो यहां से टूरिस्ट गुजरते हैं आते हैं उनकी सेवटी और सेक्योरिटी के लिए कमिटेड है एक चो समस्या देखने में अक्सर आती है कि लोग या जो बाहर से टूरिस्ट आते हैं वो रोड साइट गाड़ी पार्किंग करके उर्धंग या ड्रंका नवस्ता या शिरारती तत्र बन जाते हैं हम इस चीज़ को कभी टॉर्लेट नहीं करेंगे आएं हिमाचल की वादियों में नया साल इंजोय करें पर किसी पी परकार की हुर्दंग या किसी पी परकार की अंसेवलाइज बिहेवर विल नॉट बी टॉर्लेटेड इसके लिए स्पेशल स्कॉर्ट बना दी गई हैं और वो हमने एक्स्ट्रा प्रिक्यूर की हैं और वो भी हमने फील्ड में दे दी